Welcome to my channel HarkoiChef. तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ जादू की पोटली विथ दाल। ये बहुत ही हेल्दी विथ दाल, ये बहुत ही हेल्दी recipe है। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है तुअर की दाल। ये बहुत सिंपल सी दाल है, इसमें सिर्फ नमक और हल्दी डाल के मैंने पका लिया है। तो सबसे पहले इस दाल को हम तड़का लगाएंगे। तड़के लगाने के लिए हमें जो सामान चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ। ये मैंने अदरक लिया है कद्दूकस किया हुआ। ये 5-6 कलियाँ लहसुन की है जिसको मैंने छोटे छोटे कट कर लिया है। ये हरी मिर्च है जिसको आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। ये 1/4 टेबल स्पून गरम मसाला है, ये बहुत थोड़ा सा लगेगा। ये मैंने थोड़ा सा हींग लिया है, अगर आपके हींग में ज़्यादा खुशबू नहीं है तो थोड़ा सा ज़्यादा भी ले सकते हैं। और ये यहाँ पे मैंने ज़ीरा लिया हुआ है, ज़ीरा भी 1/4 टेबल स्पून है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक टमाटर फाइनली चॉप कर लिया है। ये यहाँ पे 1 से 1.5 प्याज मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं।
तो गैस पे मैंने एक पैन चढ़ा दिया है। इसमें डालेंगे 2 से 3 बड़े चम्मच देसी घी। इसके बाद इसमें डालेंगे हींग, जीरा। इसको थोड़ा सा सौटे करेंगे। फिर इसमें डालेंगे चॉप्ड ऑनियंस। इसको 2 से 4 बार थोड़ा सा चलाएंगे। अब इसमें डालेंगे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ढककर इसको लाइट ब्राउन होने तक, अनियन जब तक लाइट ब्राउन ना हो जाए तब तक इसे भूनेंगे। तो प्याज यहाँ पे हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे टोमेटोस और इसे 2 मिनट तक पकाएंगे।
2 मिनट चलाने के बाद इसमें डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला डाल के इसे 2 मिनट के लिए चलाएंगे और फिर हम इसमें अपना ये कुक्ड daal डालेंगे। दाल पकाते समय मैंने उसमें थोड़ा सा न्यूट्रीला डाला था, ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहते तो उसे स्किप भी कर सकते हैं। दाल को इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे और लास्ट में इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद इसे ढक के एक बॉईल आने तक पकाएंगे। तो ये हमारा एक अच्छा सा बॉईल आ चुका है और अब हम गैस बंद कर देंगे।
तो आइए अब मैजिक पोटली की तैयारी करते हैं। मैजिक पोटली बनाने के लिए मैंने ये सिंपल आटा ले लिया है। ये वही आटा है जिससे आप रोटी बनाते हैं, तो ये बिल्कुल नॉर्मल है। पोटली स्टफिंग के लिए मैंने जो सामान लिया है वो मैंने यहाँ पे राइस लिया है जो कि कुक्ड है। ये मैंने न्यूट्रीला लिया है जिसको गर्म पानी में मैंने भिगो के रख लिया था। ये मैंने Paneer लिया है जो मैंने छोटे छोटे कट कर लिए हैं। ये आधा टमाटर और आधा प्याज है जो मैंने छोटे छोटे कट कर लिए हैं। ये यहाँ पे 1 चम्मच फूल गोभी है और 1 चम्मच गाजर है जिसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। तो आइए इन सारे स्टफिंग्स को अब हम रेडी करते हैं। सबसे पहले राइस में मैं ये डाल रही हूँ देसी घी आधा चम्मच, 1 पिंच मैं ले रही हूँ ये काली मिर्च, टेस्ट के अकॉर्डिंग सफ़ेद नमक। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। लास्ट में मैं डाल रही हूँ थोड़ा धनिया।
तो ये चावल की स्टफिंग रेडी है। तो अब इस न्यूट्रेला को हाथ से छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे इसके। इसमें एक भी बड़ा टुकड़ा ना हो, ये हाथ से तोड़ के इसको छोटा छोटा कर लेंगे। तो ये छोटे छोटे हो चुके हैं। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, 1 पिंच ब्लैक पेपर, थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ अदरक, हरी धनिया और इसमें निचोड़ेंगे थोड़ा सा नींबू। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हमारा ये न्यूट्रेला का स्टफिंग भी रेडी है। अब पनीर में डालेंगे 2 पिंच काली मिर्च, टेस्ट के अकॉर्डिंग सफ़ेद नमक, हरा धनिया और लास्ट में इसमें निचोड़ेंगे थोड़ी सी नींबू। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये पनीर की स्टफिंग भी रेडी है। अब मैं ले रही हूँ ये प्याज टमाटर। सबसे पहले इन दोनों को मिक्स करेंगे। तो यहाँ ये प्याज टमाटर अच्छे से मिक्स हो चुका है। इस पे मैं डाल रही हूँ ये कद्दूकस किया हुआ थोड़ा सा अदरक, हरी धनिया, सफ़ेद नमक, थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये प्याज टमाटर की स्टफिंग भी रेडी है। तो अब लास्ट में ये रह गया है फूल गोभी और गाजर। इस पे मैं डाल रही हूँ कद्दूकस किया हुआ थोड़ा सा अदरक और हरी धनिया, 1 पिंच काली मिर्च, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये सारी स्टफिंग बनके रेडी है। आप चाहें तो और भी तरीके के वेजिटेबल्स से स्टफिंग बना सकते हैं, चाहे वो बीन्स हो, पत्ता गोभी हो, या फिर आप बच्चों के लिए चीज़ भी स्टफ कर सकते हैं। इस मैजिक पोटली में आप अपने पसंद के अनुसार कुछ भी भर सकते हैं, चाहे वो अंडा हो या चिकन भी भर सकते हैं। तो हमारे दाल में सारी पोटली एक साथ पड़ेगी। तो पोटलियों की पहचान के लिए सारी पोटलियों को अलग अलग शेप देंगे। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं ये आटे का एक लोई ले रही हूँ और इसकी एक बड़ी सी रोटी बेलूंगी। इसे थोड़ा पतला रोटी बेलेंगे, ये मोटा नहीं होना चाहिए वरना ये पकेगा नहीं। तो ये पतली रोटी बेल चुकी है। अब इसमें हम गोल कटिंग करेंगे। उसके लिए हम किसी भी डब्बे का इस तरीके का ढक्कन ले सकते हैं और ये ढक्कन लगा लगा के हम इसे कट करेंगे।
तो ये देखिए सारा कट चुका है। अभी हम फालतू आटे को हटा लेंगे। इसको अब मैं साइड कर लेती हूँ। यहाँ पे मैंने ये गाजर और फूलगोभी का स्टफिंग लिया है। अब इसे हम स्टफ करेंगे। इसको इस तरीके से चुन्नट देते हुए बंद करेंगे। तो ये देखिए एक पोटली हमारी हाफ पोटली टाइप की बन गई है। इसी तरीके से मैं इसकी और स्टफिंग बना लेती हूँ। तो अब मैंने यहाँ पे राइस ले लिया है। अब मैं राइस की पोटली बनाऊंगी। इसे मैं स्टफ करती हूँ इसमें। इसको अच्छे से इस तरीके से क्लोज करेंगे। तो ये देखिए हमारी ये राइस पोटली है। इससे इसकी डिज़ाइन अलग कर रही हूँ मैं, ताकि पहचान में आए कि ये अलग है और ये अलग है। तो इससे मुझे ये पता चलेगा कि ये हमारी राइस पोटली है। तो इसी तरीके से मैं और भी भर लेती हूँ राइस पोटली। तो अब मैं यहाँ पे पनीर की पोटली बना रही हूँ। इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे और इसे यहाँ अच्छे से प्रेस कर लेंगे। और प्रेस करने के बाद इसे हम ऐसे फोल्ड करेंगे और ये यहाँ पे लगा के प्रेस कर देंगे। तो ये हमारी हो गई पनीर की पोटली। तो ऐसे ही मैं सारे पनीर का बना लेती हूँ। तो ये पनीर की भी पोटली हमारी रेडी हो चुकी है। अब मैं आगे करती हूँ। तो अब मैंने लिया है न्यूट्रेला का जो मैंने बनाया है स्टफिंग। अब इसको मैं इसमें फिल कर रही हूँ और इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। यहाँ से ऐसे प्रेस करेंगे। ये प्रेस करते हुए यहाँ सेंटर में हम प्रेस करेंगे और फिर लास्ट में इस साइड में भी इसे प्रेस करेंगे। ये बीच में इस तरीके से थोड़ा सा फिक्स कर देंगे। तो ये देखिए एक स्टफिंग का ये भी पोटली बन गया। ये हमारे न्यूट्रेला की पोटली बन गई। तो इसी तरीके से मैं बाकी सारे भी कर लेती हूँ। तो यहाँ पे न्यूट्रेला के स्टफिंग्स भी रेडी हो चुके हैं। हमारे न्यूट्रेला के पोटली भी रेडी है। अब आइए लास्ट करती हूँ ये प्याज और टमाटर की स्टफिंग।
तो यहाँ पे मैंने ये स्टफिंग रखी, इसको एक साइड से ऐसे प्रेस करेंगे और इसके बाद इसे ऐसे ऐड करेंगे और यहाँ पे प्रेस करेंगे। तो ये पोटली हमारी ट्रायंगल वन में बन जाएगी। इसको प्रेस अच्छी तरीके से करना है, वरना ये खुल जाएगा तो ख़राब हो जाएगा daal. तो ये देखिए, ये हमारी नेक्स्ट पोटली रेडी है। इसी तरीके से मैं इसके और बना लेती हूँ। तो ये देखिए, यहाँ मेरी सारी मैजिक पोटली बनकर रेडी हो चुकी है। अब आइए इसे daal में डालते हैं। तो उसके लिए मैंने daal यहाँ पे बॉईल होने के लिए रख दिया है और ये अच्छे से बॉईल भी हो चुका है। अब मैं इसमें एक एक करके सारी पोटली डाल दूंगी। तो मैं सारे इसमें डाल दूंगी पूरे। तो ये देखिए, मैं इसमें सारा डाल चुकी हूँ और इसको कवर करके आधे घंटे के आसपास मैं बहुत मीडियम फ्लेम पे इसे रखूंगी। इसे 25 मिनट से 30 मिनट, मतलब आधे घंटे के आसपास इसे टाइम लगेगा पकने में। इसे हम बीच बीच में पलटते भी रहेंगे और पलट पलट के हम इसे ढकते रहेंगे। तो मैं सारा इसको पलट लेती हूँ। इसे हम बीच बीच में पलटते रहेंगे। बस अब ये होने वाला है, बस 5 मिनट और। तो इसे पकते हुए लगभग 25 मिनट हो चुके हैं। अब आइए इसे देख लेते हैं। ये देखने से ही पता चल रहा है कि ये अच्छे से पक चुका है। फिर भी इसे चेक कर लेते हैं। तो चेक करने के लिए मैंने इसमें से एक पोटली उठाया है। इसे मैं ऐसे दबा कर देखूंगी।
ये आप स्पून से भी कट करके देख सकते हैं। ये देखिए, ये बहुत अच्छे से कट गया है और इसे मैं ये ऐसे दबा के भी देख सकते हैं। ये देखिए, ये बहुत बढ़िया पक चुका है। तो अब ये रेडी है, तो आइए इसे सर्व करते हैं।
तो ये देखिए मेरी सारी पोटली बनकर रेडी है। ये हमारा पनीर का पोटली है, ये देखिए, ये चावल की पोटली है, ये गाजर और फूल गोभी का है, ये हमारा न्यूट्रीला का है और ये प्याज और टमाटर का है। तो ये सारी पोटलियां देखिए बनकर रेडी हो गई हैं। अब मैं इसमें डालूंगी धनिया और लास्ट में इसमें मैं डालूंगी देसी घी। तो ये देखिए बहुत ही हेल्दी और डिलीशियस हमारा मैजिकल पोटली बनकर रेडी है विथ दाल। तो आप इसे ट्राई कीजिए और बना के खाइए, ये रियली आपको बहुत पसंद आएगा। और मुझे बना के बताइए कि आपने कैसा बनाया और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.